हेलो एफ्रिवन मैं हूं दीपिका आज की इस वीडियो में आप सुनेंगे क्लास 10th की हिंदी पाठ्य पुस्तक स्पर्ष भाग दो का गध्यकंड जिसका आठवा अध्याई है बड़े भाई साहब और इसके लेखक है प्रेम चंद तो आईए शुरू करते हैं मेरे भाई साहब मुझसे 5 साल बड़े हैं लेकिन केवल 3 दरजे आगे उन्होंने भी इसी उम्र में पढ़ना शुरू किया था जब मैंने शुरू किया लेकिन तालीम जैसे महत्व के मामले में जल्दबाजी से काम लेना पसंद ना करते थे इस भवन की बुनियाद खूब जबूद डालना चाहते थे जिस पर आलिशान महल बन सके एक साल का काम दो साल में करते थे कभी कभी तीन साल भी लग जाते थे बुनियाद ही पुखता ना हो तो मकान कैसे पैदार बने मैं छोटा था वह बड़े थे मेरी उम्र 9 साल की थी और वह 14 साल के थे उन्हें मेरी तंबीह और निगरानी का पूरा और जन्मसिद्ध अधिकार था और मेरी शालिंता इसी में थी कि उनके हुक्म को कानून समझों वह सुभाव से बड़े अध्यनशील थे हर दम किताब खोले बैठे रहते और शायद दिमाग को आराम देने के लिए कभी कौपी पर किताब क के हाश्यों पर चिडियों कुटों बिल्यों की तस्वीरे बनाया करते थे कभी कभी एक ही नाम या शब्द या वाक्य दस-बीस बार लिख डालते कभी एक शेर को बार-बार सुन्दर अक्षरों में नकल करते कभी ऐसी शब्द रचना करते जिसमें ना कोई अर्थ होता न मैंने एक इबादत देखी स्पेशल अमीना भाईयो भाईयो दरसल भाई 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 राधे शाम श्रीयूत राधे शाम एक घंटे तक इसके बाद एक आत्मी का चेहरा बना हुआ था मैंने बहुत चेस्टा की कि इस पहेली का कोई अर्थ निकालूं लेकिन असफल रहा औ और उनसे पूछने का साहस ना हुआ वह नवी जवात में थे और मैं पांचवी में उनकी रचनाओं को समझना मेरे लिए छोटा मू बड़ी बात थी मेरा जी पढ़ने में बिलकुल ना लगता था एक घंटा भी किताब लेकर बैठना पहाड था मौका पाते ही हस्टिल से निकल कर मैदान में आ जाता और कभी कंकडिया उचालता कभी कागस की तितलिया उडाता और कभी कोई साथी मिल गया तो पूछ नहीं क्या कभी जार दिवारी पर चड़कर नीचे कूद रहे हैं कभी फाटक पर सवार उसे आगे पीछे हिलाते हुए मोटरकार का आनंद हमेशा यही सवाल इसी द्वनी मैं हमेशा पूछा जाता था और इसका जवाब मेरे पास केवल मौन था नजाने मेरे मुह से ये बात क्यों ना निकलती कि जरा बाहर खेल रहा था मेरा मौन कह देता था कि मुझे अपना अपराद सुईकार है और भाई साहब के लिए उसके की भर पढ़ते रहोगे और एक हर्फ न आएगा अंग्रेजी पढ़ना कोई हसी खेल नहीं है कि जो चाहे पढ़ ले नहीं एरा गेरा नत्तु खेरा सभी अंग्रेजी के विद्वान हो जाते यहां रात दिन आखे फोड़नी पढ़ती हैं और खून जलाना पढ़ता है तुम कितने घंगा हो कि मुझे देखकर भी सवक नहीं लेते मैं कितनी मिहनत करता हूँ यह तुम अपनी आखों से देखते हो अगर नहीं देखते तो यह तुमारी आखों का कसूर है तुमारी बुद्धी का कसूर है इतने मेले तमाशे होते हैं मुझे तुमने कभी देख लखने जाते देखा है रोज ही क्रिकेट और होकी मैच होते हैं मैं पास नहीं फटकता हमेशा पढ़ता रहता हूं उस पर भी एक एक दरजे में दो दो तिन तिन साल पढ़ा रहता हूं फिर भी तुम कैसे आशा करते हो कि तुम यह खेल कूद के वक्त गवा कर पास हो मुझे तो दो ही तीन साल लगते हैं तुम उम्र भर इसी दर्जे पर पढ़े सरते रहोगे अगर तुम्हें इस तरह उम्र गवानी है तो बहतर है घर चले जाओ और मज़े से गुली डंडा खेलो दादा की गाड़ी कमाई के रुपिये क्यों बरबात करते हो मैं यह लताड सुनकर आसु भाने लगता जवाब ही क्या था अब रात तो मैंने किया लताड कौन सहे भाई साहब उपतेश की कलामे निपुण थे ऐसी ऐसी लगती बाते कहते ऐसे ऐसे सूपती बान चलाते कि मेरे जिगर के टुकड़े टुकड़े हो जाते और हिम्मत रहजान तोड़कर मेहनत करने के शक्ती मैं अपने में ना पाता था और उस निराशा में जरा देर की लिए मैं सोचने लगता क्यों ना घर चला जाओं जो काम मेरे बूते से बाहर है उसमें हाट डाल कर क्यों अपनी जिन्दगी खराब करों मुझे अपना मूर्ख रहना म खूब जी लगा कर पढ़ूंगा चटपट एक टाइम टेबल बना डालता बिना पहले से नक्षा बनाए कोई इसकीम तेयार किये काम कैसे शुरू करूं टाइम टेबल में खेल कूद कीमत बिलकुल उड़ जाते प्रता काल 6 बजे उठना मुहाद्धो नाश्ता कर पढ़न बैठ जाना चैसे आठ तक अंग्रेजी आठ से नौ तक हिसाब नौ से साड़े नौ तक इतिहास फिर भोजन और इसकूल साड़े तीन बजे स्कूल से वापस होकर आधा घंटा आराम, चार से पांच तक भूगोल, पांच से छे तक ग्रामर, आधा घंटा होस्टल के सामने ही टहलना, साड़े छे से साथ तक अंग्रेजी कमपोजिशन, फिर भोजन करके आठ से नौ तक अनौ आद, नौ से दस त तक विबित विशय और फिर विश्राम, मगर टैम टेबल बना लेना एक बात है, उस पर अमल करना दूसरी बात, पहले ही दिन उसके अवहेलना शुरू हो जाती, मैदान की वह सुखत हरियाली, हवा के हलके हलके जोंके, फुटबॉल की वह उचलकुद, कबड़ी के वह दा भूल जाता, वह जान लेवा टाइम टेबल, वह आँख फोड पुस्तकें किसी के याद न रहती, और भाई सहब को नसीहत और फजिहत का आउसर मिल जाता, मैं उनके साए से भागता, उनकी आँखों से दूर रहने की चेस्टा करता, कमरे में इस तरह दबे पाउं आता, कि उन्हें खबर ना हो, उनकी नजर मेरी और उठी और मेरे प्राण निकले, हमेशा सिर पर एक नंगी तलवार से लटकती मालूम होती, फिर भी जैसे मात और विपत्ती के बीच में आदमी मोह और माया के बंधन में जगड़ा रहता है, मैं फटकार और घुड़कियां खाकर भी खेल कुद का तिरसकार ना कर सकता था, सालाना इम्तिहान हुए, भाई साहब फेल हो गए, मैं पास हो गया, और दरजे में प्रथम आया, मेरे और उनके बीच में केवल दो साल का अंतर रह गया, जी मैं आया, भाई साहब को आड़े हातों लूँ, आपकी यह गोरत पस् और उनके घाओं में नमक छिड़कने का विचार ही लज्जास्पत जान पड़ा, हाँ, अब मुझे अपने उपर कुछ अभिमान हुआ, और आत्मविश्वास भी बढ़ा, भाई साहब का वहरॉब मुझ पर न रहा, आजादी से खेल कूद में शरीक होने लगा, दिल अगर उन्होंने मेरी कोई फचीहत की, तो साफ कह दूँगा, आपने अपना खुण जला कर कौन सा तीर मार लिया, मैं तो खेलते कूदते दर्जे में अवल आ गया, जबान से यह हेकडी जताने का साहस ना होने पर भी, मेरे रंग धंग से साफ जाहिर होता था, कि भाई सा भाई साहब का यह आतंक मुझ पर नहीं था, भाई साहब ने भी भाप लिया, उनकी सहज बुद्धी बड़ी तीवरी थी, और एक दिन मैं भोर का सारा समय गुल्ली डंडे की भैंट करके ठिक भोजन के समय लोटा, तो भाई साहब ने मानो तालवार खीच ले, और मुझ पर तूट पड़े, देखता हूँ इस साल पास हो गए और दर्जे में अवल आ गए, तो तुम्हें दिमाग हो गया, मगर भाई जान, गमंड तो बड़े-बड़े का नहीं रहा, तुम्हारी क्या हस्ती है, इतिहास में रावन का हाल तो पढ़ा होगा, उसके चरित्री से तुमने कौन सा उपतेश लिया, या योहीं पढ़ गए, महज इमतहान पास कर लेना कोई चीज नहीं, असल चीज है बुद्धी का विकास, जो कुछ पढ़ो, उसका अभिप्राय समझो, रावन भूमंडल का स्वामी था, ऐसे राजाओं को चक्रवर्ती कहते हैं, आजकल अंग्रेजों के राज्य का विस्तार बहुत बढ़ा हुआ है, पर इन्हें चक्रवर्ती नहीं कह सकते, संसार में अनेक राश्ट्र अंग्रेजों का आधिपत्ती स्विकार नहीं करते, बिलकुल स्वाधीन है, रावन चक्रवर्ती राजा था, संसार के सभी महीब उसे कर देते थे बड़े बड़े देवता उसके गुलामी करते थे आग और पानी के देवता भी उसके दास थे मगर उसका अंत क्या हुआ घमंड ने उसका नाम निशान तक मिटा दिया कोई उसे एक चुलू पानी देने वाला भी न बचा आदमी और जो कुकर्म चाहे करे पर अभि अभिमान किया और दीन दुनिया दोनों से गया शैतान का हाल भी पड़ा ही होगा उसे यह अभिमान हुआ था कि इश्वर का उससे बढ़कर सच्चा भक्त कोई है ही नहीं अंत मैं यह हुआ कि स्वर्ग से नरक में ढकेल दिया गया शाहे रूम ने भी एक बार एहंकार किय भीक मांग मांग कर मर गया तुमने तो अभी केवल एक दर्जा पास किया है और अभी से तुम्हारा सिर्फ फिर गया तब तो तुम आगे पढ़ चुके यह समझ लो कि तुम अपनी महनत से पास नहीं हुए अंधे के हाथ बटेर लग गई मगर बटेर एक बार हाथ लग सक कभी कभी गुल्ली टंडे में भी अंधा चोट निशाना पढ़ जाता है इससे कोई सफल खिलाडी नहीं हो जाता सफल खिलाडी वह है जिसका कोई निशाना खाली ना जाए मेरे फेल होने पर मत जाओ मेरे दर्जे में आओगे तो दातों पसीना आ जाएगा जब अलजबर आठ हेंरी हो गुजरे हैं कौन सा कांड किस हेंरी के समय में हुआ क्या यहाद कर लेना आसान समस्ते हो हेंरी सात्वे की जगे हेंरी आठवा लिखा और सब नंबर गायब सफाचट सिफर भी न मिलेगा सिफर भी हो किस खयाल में दर्जनों तो जेम्स हुए हैं दर्जनों विलियम, कौडियों, चाल्स, दिमाग चक्कर खाने लगता है, आंधी रोग हो जाता है, इन अभागों को नाम भी न जुरते थे, एक ही नाम के पीछे दोयम, सोयम, चहारूम, पंचुम लगाते चले गए, मुझसे पूसते तो दस लाख नाम बता देता, और जामेंटरी तो बस खुदा ही पना, अ, ब, ज, की जगह, अ, ज, ब, लिख दिया, और सारे नमबर कड़ गए, कोई इन निर्दई मुम्तहीनों से नहीं पूछता, कि आंखिर अ, ब, ज, और अ, ज, ब, में क्या फर्क है, और विर्थी की बात के लिए, क्यों छात्रों का खून करते हो, दाल भात रोटी खाई, या भात डाल रोटी खाई, इसमें क्या रखा है, मगर इन परीक्षोकों को क्या परवा, यह तो वही देखते हैं, जो पुस्तक में लिखा है, चाहते हैं कि लड़के अक्षर-अक्षर रड डाले, और इसी रटंत का नाम सिक्षा रख छोड़ा है, और दुगना नहीं, चोगना हो जाए, या आधा ही रहे, मेरी बला से, लेकिन परिक्षा में पास होना है, तो यह सब खुराफात याद करनी पड़ती हैं, कह दिया, समय की पाबंदी पर एक निभंद लिखो, जो चार पन्नों से कम नहो, अब आप कौपी सामने खोलें, कलम हा जानता कि समय की पाबंदी बहुत अच्छी बात है, इससे आदमी की जीवन में सयम आ जाता है, दूसरों का उन पर इसने होने लगता है, और उसके कारोबार की उन्नती होती है, लेकिन इस जरा सी बात पर चार पन्ने कैसे लिखे हैं, जो बात एक वाकि में कही जा सके, उस इसी बात को ठूस दिया जाए, हम चाहते हैं, आदमी को जो कुछ कहना हो, चटपट कह दे और अपनी राह ले, मगर नहीं, आपको चार पन्ने रंगने पड़ेंगे, चाहे जैसे लिखे, और पन्ने भी पूरे फुल सके लाकार के, यह जात्रों पर अत्याचार नहीं, तो और क्या है, अनर्थ तो यह है कि कहा जाता है संचेप में लिखो, समय की पाबंधी पर संचेप में एक निबंद लिखो, जो चार पन्नों से कम ना हो, ठीक, संचेप में तो चार पन्ने हुए, नहीं शायद सो दो सौ पन्ने लिखवाते, तेज भी दोड़िये और धीरे ध है उल्टी बात है या नहीं बालक भी इतनी सी बात समझता है लेकिन इन अध्यापकों को इतनी तमीज भी नहीं उस पर दावा है कि हम अध्यापक हैं मेरे दरजे में आओगे लाला तो ये सारे पापड बेलने पड़ेंगे और तब आटे दाल का भाव मालूम होगा इस पड़ा हूं संसार का मुझे तुमसे कही ज्यादा अनुभव है जो कुछ कहता हूं उसे गिरह बाधिये नहीं पचताईएगा इस स्कूल का समय निकड़ था नहीं इश्वर जाने यह अब देशमाला कब समापत होगी भोजन आज मुझे नहस्वात लग रहा था जब पास हो जाने पर तो शायद प्राण ही ले लिए जाए भाई साहब ने अपने दर्चे की पढ़ाई का जो भयंकर चित्र खीचा था उसने मुझे भैवीत कर दिया इस स्कूल छोड़कर घर नहीं भागा यही ताज्यूप है लेकिन इतने तिरसकार पर भी पुस्तकों में मेरी अरुची जयों की त्यों बनी रही खेल कूद का कोई अवसर हाथ से ना जाने देता पढ़ता भी मगर बहुत कम बस इतना कि रोज टास्क पूरा हो जाए और दर्जे में जलील ना होना पड़े अपने उपर जो विश्वास पैदा हुआ था वह फिर लुपत हो गया और फ भाई साहब फिर फेल हो गए मैंने बहुत महनत नहीं की पर ना जाने कैसे दर्जे में आवाल आ गया मुझे खुद अच्रज हुआ भाई साहब ने प्राणान तक परिश्रम किया कोर्स का एक एक शब्द चाट गए थे दस बजे रात तक इधर चार बजे भोर से उधर छै से साडे नौ तक स्कूल जाने से पहले मुद्रा कानती हीन हो गई थी मगर बेचारे फेल हो गए मुझे उन पर दया आती है नतीजा सुनाया गया तो वह रो पड़े और मैं भी रोने लगा अपने पास होने की खुशी आधी हो गई मैं भी फेल हो गया होता तो भाई साहब को इतना दुखना होता लेकिन विधी की बात कौन टाले मेरे और भाई साहब के बीच मैं अब केवल एक दरजे का अंतर और रह गया था मेरे मन में एक कुटिल भावना उदय हुई की कहीं भाई साहब एक साल और फेल हो जाएं तो मैं उनके बराबर हो जाओं फिर वह किस आधार पर मेरी फजिहत कर सकेंगे लेकिन इस विचार को दिल से बलपूरवक निकाल डाला आखिर वह मुझे मेरे हितके विचार से ही तो डाटते हैं मुझे इस वक्त अप्रिय लगता है अवश्य लेकिन यह शायद उनके उपदेशों का ही असर है कि मैं दनादन पास हो जाता हूं और इतने अच्छे नंबरों से अब भाई साहब कुछ नरम पड़ गए थे कई बार मुझे डाटने का आउसर पाकर भी उन्होंने धीरत से काम लिया शायद अब वह खुद समझने लगे थे कि मुझे डाटने का अधिकार उन्हें नहीं रहा या रहा भी तो बह हूं या ना पढ़ूं मेरी तक्तिर बलवान है इसलिए भाई साहब के डर से जो थोड़ा बहुत पढ़ लिया करता था वह भी बंद हुआ मुझे कंकवे उडाने का नया शौक पैदा हो गया था और अब सारा समय पतंग बाजी की ही भेंट होता था लेकिन मैं फिर भी भा कोनामेंट की तैयारियां आदी समस्याएं सब गुपतु रूप से हल की जाती थी मैं भाई साहब को यह संदेह न करने देना चाहता था कि उनका सम्मान और लिहाज मेरी नजरों में कम हो गया है एक दिन संध्या के समय होस्टिल से दूर मैं एक कनकवा लूटने बेतहाशा दोड़ा जा रहा था आखें आसमान की ओर थी और मन उस आकाश कामी पथिक की ओर जो मंद गती से जुमता पतंग की ओर चला आ रहा था मानो मेरी आत्मा स्वर्ग से निकल कर विरक्त मन से नए संसकार ग्रहन करने जा रही हो बालकों की पूरी सेना लगगे और जाड़दा पर बास लिए इनका स्वागत करने के लिए दोड़ी आ रही थी किसी को अपने आगे पीछे की खबर ना थी सभी मानों उस पतंग के साथ ही आकाश में उड़ रहे थे जहां सब कुछ समतल है ना मोटरकारे हैं ना ट्राम ना गाड़ियां सहसा भाई साहब से मेरी मुठ भ उसे बोले इन बाजारी लोड़ों के साथ धेले के कनकवे के लिए दोड़ते हुए तुम्हें शरम नहीं आती तुम्हें इसका भी कुछ लिहास नहीं कि अब नीची जमात के नहीं हो बलकि आठवी जवात में आ गए हो और मुझसे केवल एक दरजा नीचे हो आखिर आद जल्चियों को जानता हूँ जो आज अवल दरजे के डिप्टी मजिस्ट्रेट या सुपरिटेंडन्ट हैं कितने ही आठवी जमात वाले हमारी लीडर और समाचार पत्रों के संपादक हैं बड़े बड़े विद्वान उनकी मात हती में काम करते हैं और तुम उसी आठवी जमात में आकर बाजारी लॉंडों के साथ कनकवे के लिए दोड़ रहे हो मुझे तुम्हारी इस कम अकली पर दुख होता है तुम जहीन हो इसमें शक नहीं लेकिन वह जहन किस काम का जो हमारे आत्मगारों के हत्या कर डाले तुम अपने दिल में समझते होगे मैं भाई सह से महज एक दरजा नीचे हूँ और अब उन्हें मुझे से कुछ कहने का हक नहीं है लेकिन यह तुम्हारी गलिती है मैं तुमसे पांच साल बड़ा हूँ और चाहे आज तुम मेरी ही जमात में आ जाओ और परीक्षकों का यही हाल है तो नी संदेर अगले साल तुम मेरे सम कक्ष हो जाओगे और शायद एक साल बाद मुझसे आगे भी निकल जाओ लेकिन मुझ में और तुम में जो पांच साल का अंतर है उसे तुम क्या खुदा भी नहीं मिटा सकता मैं तुमसे पांच साल बड़ा हूँ और हमेशा रहूँगा मुझे दुनिया का और पढ़ने से ही नहीं आती दुनिया देखने से आती है हमारी अम्मा ने कोई दर्जा नहीं पास किया और दादा जी शायद पांचवी छटी जमात से आगे नहीं गए लेकिन हम दोनों चाहे सारी दुनिया की विद्या पढ़ ले अम्मा और दादा को हमें समझाने और सुध की राजवस्ता है और आठवे हेंड़ी ने कितने वियाह किये और आकाश में कितने नक्षत्र हैं यह बातें चाहे उन्हें ना मालूम हो लेकिन हजारों ऐसी बाते हैं जिनका ग्यान उन्हें हम से और तुमसे ज्यादा हैं देव ना करे आज मैं बिमार हो जाओं तो तुम्हारे हाथ पाउं फूल जाएंगे दादा को तार देने के सिवा तुम्हें और कुछ ना सूझेगा लेकिन तुम्हारी जगे दादा हो तो किसी को तार ना दे ना घबराएं ना बधवास हो पहले खुद मरस पहचान कर इलाज करें बिमारी तो खैर बड़ी चीज है हम तुम तो इतना भी नहीं जानते कि महीने भर का खर्च महीना भर कैसे चले जो कुछ दादा भेजते हैं उसे हम 20-22 तक खर्च कर डालते हैं और फिर पैसे पैसे के महताज हो जाते हैं नाश्ता बंध हो जाता है दोबी और नाई से महच भाग इजद और नेक नामी के साथ निभाया है और कुटुम्ब का पालन किया है जिसमें सब मिलाकर नौ लोग थे अपने हेड्मास्टर साहब को ही देख लो एमे हैं की नहीं और यहां के एमे नहीं आक्सफोर्ड के एक हजार रुपिय पाते हैं लेकिन उनके घर का इंति इज़ाम करते थे खर्च पूरा न पड़ता था कर्जदार रहते थे जबसे उनकी माता जी ने प्रबंद अपने हाथ में ले लिया है जैसे घर में लक्षमें आ गई है तो भाईजान यह गरूर दिल से निकाल डालो कि तुम मेरे समीप आ गए हो और अब स्वतंत्र हो मेर देखते तुम बेरहने चलने पाओगे अगर तुम यह न मानोगे तो मैं थपड का प्रयोग भी कर सकता हूं हो सकता है तुम्हें मेरी बात जहर लग रही हो मैं उनकी इस नई युक्ति से नतमस्तक हो गया मुझे आज सच मुझ अपनी लगुता का अनुभव हुआ और भा आपको उसके कहने का अधिकार है भाई साहब ने मुझे गले से लगा लिया और भूले मैं कनकववे उड़ाने को मना नहीं करता मेरा भी जिलल चाता है लेकिन क्या करूं खुद बे रहा चलूं तो तुम्हारी रक्षा कैसे करूं यह करतव भी तो मेरे सर है संयोग से उसी वक्ते एक कटा हुआ कनकववा हमारे उपर से गुजरा उसकी डोर लटक रही थी लड़कों का एक कोल पीछे पीछे दोड़ा चला आ रहा था भाई साहब लंबे हैं ही उचल कर उसकी डोर पकड़ ली और बेतहाशा हस्टिल के तरफ तोड़े मैं पीछे पीछे दोड़ था आज के इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो में अंध तक बने रहने के लिए आपका शुक्रिया तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए अध्याय के साथ तैंक यू